सब्सक्राइब करें Astrologer Sunil Shastri चैनल को, बेल आइकन के बटन को प्रेस करें लेटेस्ट एस्ट्रोलॉजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
जय श्री कृष्णा। प्रिय दर्शकों, आप सभी का मोस्ट welcome है हमारे इस चैनल पर। दोस्तों, क्या आपकी कुंडली में भी सूर्य उत्तम बली होकर के बैठे हैं? बारे में हम आपको बताएंगे। सूर्य उत्तम बली होकर के जिनकी कुंडली में बैठते हैं दोस्तों, उनको अनेकों प्रकार से शुभ फल और जीवन धन्य कर देने वाले होते हैं। यदि सूर्य उत्तम बली होकर के बैठे हैं आपकी हॉरोस्कोप में, तो उत्तम बली कैसे होते हैं, क्या सिचुएशन होती है, किस स्थिति में सूर्य को उत्तम माना जाता है और बली माना जाता है, उत्तम बली माना जाता है, तो ये सभी जानकारी हम इस वीडियो के माध्यम से आपको देने वाले हैं दोस्तों। दोस्तों, सबसे पहले हम जानते हैं कि सूर्य उत्तम बली सूर्य का क्या शुभ फल जीवन में होता है और किस तरीके से फलों को देने वाला सूर्य उत्तम बली होकर के होता है। सबसे पहले हम फल के बारे में जानते हैं। दोस्तों, जब सूर्य उत्तम बली जिनकी कुंडली में होते हैं, वह सूर्य जो है अपनी दशा और महादशा अंतर्दशा में आकर के सूर्य जो है अपने से संबंधित और सूर्य उत्तम बली होने का शुभ फल आपके जीवन को देते हैं। जैसे कि सूर्य जब उत्तम बली होते हैं और उसकी दशा आती है तो ऐसे व्यक्ति सबसे पहले बहुत उच्च ज्ञान की प्राप्ति करते हैं उस पीरियड में, बहुत ही हायर एजुकेशन, उस एजुकेशन के दम पर उनको अधिकार प्राप्त होते हैं, चाहे वो पद का हो, प्रतिष्ठा का हो, सम्मान का हो, किसी भी प्रकार का जो अधिकार आपको चाहिए और मन इच्छित जो आपकी कामना है किसी पोस्ट को पाने की या किसी व्यापार को करने की, वो सभी मन की इच्छाएं और अधिकार, उस पद का अधिकार आपको प्राप्त होता है। या फिर घर में अपना अधिकार प्राप्त होता है धन कुटुंब परिवार में, जो आपका आपको मिलना चाहिए, ऐसे अधिकार आपको प्राप्त होते हैं। साथ में ही हायर एजुकेशन, बुद्धि बहुत तेज हो जाती है, माइंड शार्प हो जाता है। इसके साथ में ही जो गृहस्थ आश्रम में जो लोग हैं जिनके पास संतान नहीं है, पुत्र नहीं है, तो पुत्र की प्राप्ति इस दशा में, इस पीरियड में होती है। जब सूर्य महाबली होकर के अपनी दशा या अंतर्दशा के मध्य आते हैं तो निश्चित रूप से मित्र मैत्री होने वाले ग्रहों के मध्य जब अंतर्दशा में आते हैं तो निश्चित रूप से इस प्रकार के फल आपको देते हैं, पुत्र इत्यादि का फल गृहस्थ आश्रम वालों को देते हैं।
उसी के साथ में बहुत सारा धन लाभ अचानक होने लगता है, धन की प्राप्ति होती है, मान सम्मान की प्राप्ति होती है, वहीं यश और कीर्ति प्राप्त होती है। जो यश का मतलब होता है कि आप जो कार्य करते हैं उस कार्य से आपकी कीर्ति, आपका नाम, आपका वैभव, आपके गुण फैलते हैं समाज में, देश दुनिया में। तो ऐसा यश और कीर्ति आपके नाम की जो फैलती है उसके कारण आपको बहुत सारा लाभ यहाँ जीवन में होता है। अनेकों प्रकार के सुख देखने को मिलते हैं, अनेकों प्रकार के सुख जीवन में आ जाते हैं। उद्योग, व्यापार, बिजनेस यदि आप करते हैं तो उसमें जो है आपको उद्योग व्यापार में जो है बहुत ज़्यादा ज़्यादा सफलताएं प्राप्त होती हैं और उन सफलताओं से आप समस्त जीवन के संसाधन जोड़ पाते हैं और आप एक राजा के समान एक सम्मान और वैभव की प्राप्ति अपने जीवन में उस दशा के मध्य या अंतर्दशा में होती है। और दोस्तों, यदि सूर्य उत्तम बली नहीं हुए तो सूर्य निकृष्ट हैं, अस्त हैं, या सूर्य ऐसी सिचुएशन में बैठे हैं जहां पर सूर्य अच्छे नहीं होते, तो निश्चित रूप से व्यवसाय में हानि होने लगती है, व्यवसाय में विफलता मिल, मिलने लगती है, कार्य में विफलता होती है, बहुत सारे पैसों का या धन का हानि होने लगती है, अनेक प्रकार की जो है व्याधियाँ, रोग इत्यादि लगने लगते हैं। कानून सरकार के द्वारा जो है बहुत सारे कष्ट और बंधन प्राप्त होने लगता है, अनेक प्रकार के रोग इत्यादि अरिष्ट अपशगुन होने लगते हैं और अग्नि से भी भय हो जाता है जब सूर्य उत्तम बली नहीं होते और सूर्य की सिचुएशन जब खराब होती है। इस सिचुएशन के बारे में भी हम आपको भी वीडियो में बताएंगे। तो ये था उत्तम बली सूर्य का शुभ फल जीवन में। तो उत्तम बली किस सिचुएशन में होते हैं, आइए जानते हैं दोस्तों। अब आप अपनी कुंडली में चेक कर सकते हैं कि सूर्य क्या आपका इस सिचुएशन में है, तो समझिएगा कि ये उत्तम बली है। जैसे कि सूर्य यदि दोस्तों अपनी मूल त्रिकोण राशि में हो, आपकी कुंडली में बैठा हुआ, मूल त्रिकोण राशि सूर्य की सिंह ही है, सिंह राशि है और इसी को स्वराशि कहते हैं। तो स्वराशि या मूल त्रिकोण राशि सिंह राशि में ही यदि सूर्य बैठा हो, चाहे वो केंद्रों में हो 1 4 7 10 स्थानों में, या फिर त्रिकोणों में 6 8 को छोड़ करके यदि कहीं बैठा हो, तो निश्चित रूप से वह मूल त्रिकोण और सिंह राशि के अंतर्गत बैठ करके ये सूर्य को उत्तम बलि माना जाता है। जी हाँ, सूर्य यहाँ पूर्ण तरीके से बली और शक्तिशाली होते हैं, जो कि जीवन में उपरोक्त कहे गए फल को मैंने जो कहा ऐसा फल जीवन में देते हैं।
या इसके अलावा उत्तम बली की सिचुएशन ये है कि सूर्य या तो अपनी उच्च राशि में बैठे हों, जैसे कि मेष राशि में बैठे हों, या परमोच्च होकर के बैठे हों। परमोच्च का मतलब है जिस राशि में सूर्य उच्च के होते हैं, जैसे कि मेष राशि में, और मेष राशि का अधिपति जहां जिस राशि में उच्च का होता है, जैसे मंगल, मंगल जो है मकर में उच्च के होते हैं, तो मकर में यदि सूर्य बैठा हो या फिर मेष में बैठा हो और छः आठ को छः आठ बारह को छोड़ करके कहीं भी बैठा हो, तो निश्चित रूप से सूर्य वहां उत्तम बली माने जाते हैं। इसके अलावा सिचुएशन उत्तम बली की है, यदि सूर्य जो है कहीं भी त्रिकोणों में, यानी कि जिन उपरोक्त कहे गए राशियों में, मेष, वृश्चिक में या सिंह में स्वराशिगत यदि बैठ करके केंद्रों में हो या फिर त्रिकोणों में हो छः आठ बारह को छोड़ करके, तो उत्तम बली माने जाते हैं। उसी प्रकार से अगला जो सिचुएशन है सूर्य की वो है भाग्येश। यदि आपके नवम भाव के मालिक हैं सूर्य और ये अपने ही घर में बैठे हैं, नौवें हाउस में या फिर कहीं और त्रिकोण या केंद्रों में बैठे हैं, तो भी सूर्य उत्तम बली माने जाते हैं। या फिर कर्मेश यानी कि दसवें स्थान के मालिक यदि सूर्य हैं और वो दसवें में बैठे हैं या फिर केंद्रों में या त्रिकोणों में कहीं बैठे हैं, तो निश्चित रूप से वहां पर भी सूर्य जो है उत्तम बली माने जाएंगे और वहां पर उत्तम फल को आपके जीवन में देंगे। सरकारी नौकरी इत्यादि पद प्रतिष्ठा सम्मान सब कुछ देने वाले यहाँ पर होते हैं। अपने वर्ग में हो तो भी शुभ होता है। इस प्रकार से सूर्य की सिचुएशन उत्तम बली होकर के अत्यंत सुख को देने वाली होती है। बहुत सारे सुख साधन फैसिलिटीज जीवन में प्राप्त होती हैं और राजा के समान अद्भुत जीवन जीते हैं। अनेक प्रकार से धन का लाभ होता है। अब वो धन किसी भी प्रकार से आप समझ सकते हैं, सोना चांदी हीरे जवाहरात या फिर प्रॉपर्टी दौलत शोहरत नेम फेम, ये सभी धन होते हैं। इस प्रकार के आदि बहुत प्रकार के शुभ फलों को देने वाला यहाँ पर हो जाता है सूर्य उत्तम बलि होकर के। इसके अलावा सिचुएशन है दोस्तों उत्तम बलि की सूर्य की, वह है पंचमेश से युत यदि हूं, आपके पांचवें लग्न कुंडली के पांचवें घर के मालिक कोई भी हो, उन मालिक के साथ में यदि सूर्य बैठा हो या फिर उस उससे दृष्टित हो, देखा जा रहा हो, तो ऐसे व्यक्ति राजा के समान होते हैं। राजा के समान सुख वैभव इत्यादि और जीवन को जीते हैं। अनेकों प्रकार के दौलत शोहरत गाड़ी बंगले इत्यादि से संपन्न होते हैं और सुख सम्मान के साथ में जीते हैं। पद प्रतिष्ठाएं इन लोगों को प्राप्त होती है।
इसके अलावा दोस्तों, यदि धनेश से यानी कि सेकंड हाउस के मालिक के साथ में यदि बैठे हों तो सूर्य उत्तम बली माने जाते हैं। ऐसा व्यक्ति सेना अध्यक्ष हो सकता है, सेना का अधिपति हो सकता है, किसी कंपनी फैक्ट्री का मालिक हो सकता है, किसी गवर्नमेंट सर्विसेज में एक उच्च पद पर हो सकता है। सुखी जीवन भर होता है। राजा के द्वारा या फिर मंत्री के द्वारा या बड़े उन्नत व्यक्ति, प्रतिष्ठित व्यक्ति के द्वारा हमेशा सम्मान पाता रहता है। पर सूर्य यदि दोस्तों निकृष्ट हों, छह आठ बारह स्थानों में बैठे हों और स्वराशिगत ना हो, मित्र राशिगत ना हो, उच्च में ना हो, परमोच्च राशि में ना हो, तो ऐसे सूर्य को दुर्बल माना जाता है, कमजोर माना जाता है, अस्त माना जाता है। और साथ में ही सूर्य यदि छह आठ बारह भाव में बैठे हैं, वहां पर यदि शुभ ग्रहों की दृष्टि यदि सूर्य पर पड़ रही है, जैसे कि बुध, बृहस्पति, चंद्रमा, इनकी यदि दृष्टि बारहवें में या फिर छठवें में या आठवें में बैठे हुए सूर्य पर यदि पड़ रही है, तो वहां पर सूर्य जो बारहवें में अशुभ फल प्रदान करना था उसको जो है पचास प्रतिशत कम कर देता है। क्योंकि शुभ ग्रहों की दृष्टि पड़ रही है तो वहां पर सूर्य जो है कुछ कुछ शुभ फल देता है, ये मिक्स करके देता है, कुछ शुभ फल तो कुछ अशुभ फल भी देता है। लेकिन यदि सूर्य छः आठ बारह में बैठा है इन घरों में जाकर के और स्वराशिगत नहीं है, उच्च राशिगत नहीं है, परमोच्च राशि में नहीं है, मूल त्रिकोण राशि में नहीं है, अपने वर्ग में नहीं है, तो निश्चित रूप से वहां पर वो अशुभ फल देगा सूर्य। जैसे कि सूर्य छः आठ बारह में बैठने पर पिता के सुख को खत्म कर देता है। आपके नेम फेम को आप कितना भी जीवन में कुछ करेंगे उससे आपको नेम फेम और धन लाभ नहीं हो पाएगा। जीवन में प्रॉपर्टी इत्यादि के योग बहुत कम बनेंगे। कुल मिला के सूर्य से संबंधित व्हील पावर, कॉन्फिडेंस लेवल, ये सारी चीज़ें जो है गिर जाती हैं। नेत्र खराब हो जाते हैं, नेत्रों से संबंधित प्रॉब्लम आ जाती है। लेकिन यदि छः आठ बारह भावों में बैठे सूर्य पर यदि दृष्टि क्रूर ग्रहों की उसके साथ पड़ रही है, जैसे कि राहु की, केतु की, मंगल की, इन ग्रहों की यदि दृष्टि पड़ रही है बारहवें में, छठवें में या फिर आठवें स्थान में सूर्य बैठे हैं, उन पर क्रूर ग्रहों की दृष्टि यदि है तो निश्चित रूप से वहां पर और ज़्यादा अपने से संबंधित फल को खत्म कर देते हैं।
और वहाँ पर जैसे कि मैंने मैंने कहा, निकृष्ट सूर्य का फल जो है व्यवसाय में विफलताएं मिलती हैं, द्रव्य बहुत पैसे का धन हानि होती है, मान की हानि होती है, सम्मान नहीं मिल पाता ऐसे व्यक्ति को जीवन में, और ऐसा व्यक्ति बहुत स्ट्रगल करता है। अनेक प्रकार की व्याधियां, कानून या सरकार के द्वारा कोई बंधन या कष्ट की प्राप्ति हो सकती है, अरिष्ट हो जाता है, अग्नि से भय हो जाता है, अग्नि के द्वारा धन माल का नुकसान होने के चांसेस यहाँ पर बनते हैं। और इन भावों में 6 8 12 भावों में बैठा है सूर्य जो है अच्छा फल प्रदान नहीं करता है। तो दोस्तों, यदि आपको अपनी कुंडली एनालिसिस करवानी है, यदि आप अपनी कुंडली के बारे में जानना चाहते हैं, प्रेडिक्शन जानना चाहते हैं, सॉल्यूशन जानना चाहते हैं, तो निश्चित आप हमें इस वीडियो की स्क्रीन पर दिए नंबर्स पर कॉल करें, अपॉइंटमेंट लें और अपॉइंटमेंट के बाद में आपकी कुंडली को एनालिसिस किया जाएगा। तो दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के जरिए, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा।